नौजील के सामुदाइक स्वासकिंद के परसर में बने सरकारी आवासों में चोरों ने धावा बोल दिया यहां से चोर सोने चांदी के आवुसर सहित नगदी को पार कर ले गए पुलिस मामले की जांच में जुटी है नौजिल सामुदाइक स्वासकिंद परसर में बने सरकारी आवासों में चिकिस्टकों सहित अस्पताल का स्टाफ रहता है जिन में दो A&M लता और बसंता भी रहती हैं दो पहर दिन धाड़े अस्पताल के आवासों की सुरक्षा में चोरों ने सैंद लगा दी और दो आवासों के ताले चटका दिये जहां से हजारों रुपे की नग दी और सोने के आवुशनों को चोर पार कर ले गए ड्यूटी कर वापस आवास पर पहुंची लता A&M ने जब दरवाजे के गेट पर लगा ताला टूटा देखा तो उसके होस उड़ गए और उसने आनन फानन में अस्पताल की स्टाफ को सूचना दी मौके पर जाकर देखा तो बसंता और लता के कमरे का सावान इधर उधर भिखरा पड़ा था दरवाजे के ताले टूटे हुए थे अस्पताल के चिकिस्सक डाक्टर अर्विन चौधरी ने पुलिस को सूचना दी मौके पर पुलिस मामले की परताल में जुट गई वहीं सवाल ये उठता है कि अस्पताल परसर में लगे सीसी टीवी कैमरों को भी चोरों ने चक्मा दे दिया और घटना को अंजाम दे कर आसानी से रफू चक्कर हो गए और किसी को भनक तक नहीं लगी गटना के सम्मंद में A.N.M. लता ने बताया कि वे आयुष्मान योजना के तहट फील्ड में वर्क करने के लिए गई थी घर पर उनके पती थे जो जरूरी काम से आवास का ताला रगा कर बैंक चले गए वापस लोटे तो आवास के ताले तूटे पड़े थे जिसमें करीब 30,000 रुपे की नगदी और लाखों रुपे के सोने के जेवर चोरी हो गए वही थाना प्रभारी निरिक्चक नौजिल प्रदीप कुमार का कहना है के चोरों की तलास की जा रही है और जल्द ही चोरी की घटना का खुलासा किया जाएगा लेशी की पैसा वागने के लिए बैंग चले गए थे और खरीब दो तीन घंडे बाद टैम मैंने देखा नहीं है मेरे असमंदी के फोन आया साथ आला टूटा पड़ा है सारे सामान फाइली होई पड़ी है इसमें से कई चीजे मेली नह रही है मेरी सामने वाली कमरे में मे की जाल और चुप्ती पे गई हुई है दो चार दिन के लिए यह हुआ है लगभग धाग ढइन तोले की तो मेरा कमरे से गई है जीदी की मुझे इतना कंफर्म नहीं है लेकिन पंधरह जार रुपे की तो मालुम पढ़ रहा है और मेरा भी पंधरह जार रुपे की पड़ी आप देखना पड़ेगा पुलिस को सुचना दिया आपने जी पुलिस को सुचना दिया सब लोग आके हमा इसे देखा हुआ है सब चीज जांच करके तसली लेके देके चले गए और हमारी डौसा भी हमारी स्टाप भी सारे आए थे